दोस्तों, जब आप YouTube short पर जाकर कोई भी वीडियो शूट करते हैं तो वहां पर सबसे ऊपर एक ऑप्शन आता है ऐड ए म्यूजिक का। अब ऐड ए म्यूजिक पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो वहां पर एक सॉन्ग की लिस्ट खुल जाती है और हम सोचते हैं कि यहाँ से अगर हम कोई भी सॉन्ग अपनी YouTube short video में लगाएंगे तो हमें ना copyright Strike आएगी ना copyright क्लेम आएगा। और इस चीज़ के ऊपर बहुत बड़े-बड़े क्रिएटर्स ने भी वीडियो बनाया कि YouTube short में जो सॉन्ग की लिस्ट दी हुई है उनको आप बेफिक्र यूज़ कर सकते हैं, copyright Strike या copyright क्लेम नहीं आएगा। बट दोस्तों ये चीज़ बिल्कुल गलत है। वहां से अगर आप सॉन्ग यूज़ करेंगे तो भी आपको copyright Strike आएगा या copyright क्लेम भी आ सकता है। ये चीज़ मैं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ अपनी वीडियो में दिखाऊंगा। बट दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर दीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर पूछ सकते हैं और आप मेरी Website पर भी जरूर विजिट करें। मेरी Website का पता है W W W dot Tyagi news agency dot com. मैं वहाँ पर भी बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट डालता रहता हूँ Youtube से रिलेटेड, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप जो स्क्रीनशॉट देख रहे हैं अभी वीडियो में, इन्होंने YouTube short का जो फीलिंग्स वाला म्यूजिक है उसको यूज किया अपनी वीडियो में और आप खुद देख सकते हैं कि इनको copyright क्लेम आ चुका है। अब दोस्तों अगर उस सॉन्ग पे copyright क्लेम आ सकता है तो उस पे copyright Strike भी आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप वहां से कोई भी म्यूजिक यूज कर रहे हैं तो सोच समझ कर कीजिए। अब मुझे नहीं पता कि इनके चैनल पर copyright क्लेम क्यों आया YouTube short music use करने पर। मैंने भी इस चीज़ पे वीडियो बनाई थी कि copyright नहीं आएगा, बट copyright दोस्तों ये कल आया है और वीडियो मैंने कई दिन पहले बनाई थी। तो दोस्तों मुझे नहीं पता कि ये Youtube का एरर है या क्यों copyright क्लेम आया है। अगर आपको इसमें कुछ नॉलेज है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, वहाँ से अगर आप म्यूज़िक लेते हैं तो थोड़ा सा सोच समझ कर आप यूज़ करना, कभी आपको copyright Strike या क्लेम आ जाए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को subscribe कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.